नमस्कार, मेरा नाम है Chef Harpal Singh Sokhi और मैं बनाने सिखा रहा हूँ आपको STRAWBERRY CRUSH कैसे बनाया जाता है। जब सीज़न में कुछ चीज़ें मिलती हो तो ऐसा लगता है घर पे खुद क्रश बनाएं, जैम बनाएं। मैंने इसलिए सोचा कि अब स्ट्रॉबेरीज जो हैं सीज़न में है तो इसका क्रश कैसे बनाया जाता वो सिखा दूं, ताकि आप घरों में क्रश बना के रखें फ्रेश अपने हाथों से। सबसे पहले क्या करना है, ये मैं लाइट कर लेता हूँ एक बर्तन को और साथ ही साथ इसमें डालेंगे दो कप शक्कर और इसके साथ साथ इसमें दो कप पानी और एक चुटकी सिट्रिक एसिड पहले इसमें डाल लेते हैं। अच्छा, सिट्रिक एसिड डालने से क्या होता है, ये जो शक्कर बनेगी मतलब सिरप बनेगी, ये अपने आप पारदर्शक हो जाएगी, साफ हो जाएगी। तो जब तक शक्कर बनती है यहाँ पे क्या करेंगे, ये स्ट्रॉबेरीज जो है इनको साफ कर लेते हैं। ये निकाल लेते हैं इसका स्टेम और ये सब स्टेम्स निकालने के बाद स्ट्रॉबेरीज को कर लेते हैं क्रश। और इस क्रश को जो है रख लेते हैं जब तक ये शुगर सिरप मतलब पक ना जाए। शुगर सिरप को कितना पकाना है, अगर घर में बनता है तो आप याद रखिए सबसे पहले सिरप जो है उसे दो तार पे लेके आना है। वैसे इंडस्ट्रियली एक शुगर थर्मोमीटर मिलता है, उससे चेक करते हैं जनरली ये, बट घरों पे वो थर्मोमीटर कहाँ यूज़ करते हैं लोग, मैं आपको बताऊंगा कि दो तार क्या होता है और कब पता चलता है। तो शुगर सिरप को पकने दें। शुगर सिरप जो है अब ऑलमोस्ट पक गई है, तो सबसे पहले चेक कर लेते हैं। ये देखिए, अच्छा ये आपको बता रहा हूँ कि ये ऑलमोस्ट एक तार हो गई है और यहाँ देखिए ये दो तार के पास पहुँच गई है। ये अभी तो एक तार दिख रही है, लेकिन थोड़ी देर बाद दो तारें दिखेंगी। तो इस तरह से जब आप करते हैं, थोड़ा सा शुगर सिरप हाथों में लगा के जब खींचेंगे दो तारें आएंगी, तब आप समझ जाइए कि शुगर सिरप बिल्कुल तैयार है। फिर भी लेकिन एक बार मैं चेक कर लेता हूँ और बता देता हूँ आपको कि दो तार क्या होता है। ये देखिए अब जो है ऑलमोस्ट दो तारें आ रही है। ये देखिए दो तारें आ रही है। अब खींचते खींचते कई बार आपको दो तारें दिखती है। तो ये जो है सिरप बिल्कुल तैयार है। अब ज़्यादा देर न रुकते हुए, क्योंकि क्रिस्टलाइज हो जाएगा, ये जो प्यूरी की है हमने स्ट्रॉबेरी, ये इसमें डाल लेते हैं। अच्छा, स्ट्रॉबेरी डालते ही क्या होगा, जितनी जो शुगर की थिकनेस है वो बिल्कुल वापस पतली हो जाएगी, इसलिए मैंने स्ट्रॉबेरी को बाद में डाला है। तो ये सारा जो क्रश है, पल्प है, ये इसमें डाल लेते हैं। स्ट्रॉबेरी डालते ही थोड़ी देर और पकाएंगे ताकि ये क्रश जो है स्ट्रॉबेरी का बढ़िया गाढ़ा हो जाए और तैयार हो जाए बिल्कुल। अच्छा, शुगर जो है आपको पता ही है प्रिजर्वेटिव है, घर पे बना रहे हैं तो जल्दी यूज़ करना है। यदि आप घर के लिए STRAWBERRY CRUSH बना रहे हैं तो आप ऐसे भी रख सकते हैं, इसे ठंडा करके बॉटल में बंद करके रख सकते हैं, लेकिन कुछ ज़्यादा दिनों तक रखना है घर पे, आप समझते हैं कि यूसेज इतना नहीं है लेकिन ज़्यादा दिन तक रखना है, तो मार्केट में सोडियम बेंजोएट मिलता है, वो आप ले लें और उसको बिल्कुल चुटकी भर इतना सा सोडियम बेंजोएट लें, इसमें डालें थोड़ा सा पानी और इसे अच्छी तरह से मिला के इसमें डाल लें और मिक्स कर लें। ये जो STRAWBERRY CRUSH है बिल्कुल तैयार है। यहाँ पे सोडियम बेंजोएट भी डाल दिया आपने। फाइनली थोड़ा सा स्ट्रॉबेरी एसेंस, कुछ बूंदें स्ट्रॉबेरी एसेंस की वो डाल लिया आपने और क्रश जो है बिल्कुल तैयार है। अच्छा, ये बड़ा सब्जेक्टिव होता है, शुगर सिरप और शुगर एनीवे एक प्रिजर्वेटिव है, आपने और एक प्रिजर्वेटिव डाला, उसका नाम है सोडियम बेंजोएट, वो भी आपने डाल दिया तो इसकी लाइफ स्पैन बढ़ गई, लेकिन इसकी थिकनेस जो है डिपेंड करती है मार्केट पे। कई बार आप देखेंगे कि कुछ सिरप्स जो हैं या क्रशेस मार्केट में सस्ती मिलती हैं, कुछ महंगी मिलती है। वो इसलिए महंगी मिलती है कि कईयों में कंसंट्रेशन ऑफ स्ट्रॉबेरीज ज़्यादा होता है। जब फ्रूट का कंसंट्रेशन ज़्यादा होता है तो कॉस्ट तो भैया बढ़ेगा ही बढ़ेगा, है ना। इसलिए इसकी जो कंसंट्रेशन है घर पे जैसे यूज़ करना है आप वैसे रखें। मैं ये एक बोल में आपको डाल के बता देता हूँ कि ये देखिए, ये तो काफ़ी गर्म है, लेकिन आपने अगर इसको ठंडा किया तो ये काफ़ी गाढ़ा हो जाएगा। तो आप गाढ़ा होने के बाद जैसा चाहें यूज़ करें। भाई इसमें कुछ सोडा डाल के ड्रिंक बनाएं, आइसक्रीम डाल के STRAWBERRY CRUSH के साथ ड्रिंक बनाएं, कैसे भी यूज़ करें, ये आराम से आपके घरों में एक महीने के ऊपर रह सकती है। इसी तरह से STRAWBERRY CRUSH फ्रेश अपने घर पे बनाएं और प्रिजर्व करें।